Hi everyone, welcome back again to my channel Replenish Education and I hope you are doing good. So guys, यहाँ पर आज वैकेंसीज लेकर आई हूँ मैं HPSC की, जहाँ बहुत सारे कैंडिडेट्स इस vacancy इंफॉर्मेशन के लिए वेट कर रहे थे। तो टोटल यहाँ पर वैकेंसीज जो हैं वो 437 है। काफ़ी अच्छी यहाँ पर वैकेंसीज आई हैं। अलग अलग यहाँ पर सब्जेक्ट्स हैं जिसमें वैकेंसीज रिलीज़ हुई हैं। चेक कर लेंगे one by one. Before going to start मैं बता देती हूँ, यहाँ पर जो है दूसरे स्टेट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बट रिजर्वेशन का फ़ायदा जो है उसी पर्टिकुलर स्टेट से ही मिलेगा अगर आप HPSC मतलब Haryana Public Service Commission मतलब Haryana से अगर आप बिलोंग करते हैं तभी आप रिजर्वेशन का फ़ायदा ले पाएंगे। बट अगर आप दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हैं तो रिजर्वेशन का फ़ायदा नहीं मिलेगा, बट फिर भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो देख लेते हैं कि वैकेंसीज कौन कौन से सब्जेक्ट्स में रिलीज़ हुई है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ 437। तो देख लेते हैं, स्टार्टिंग से हम लोग चलते हैं notification के। Haryana Public Service Commission vacancies आई हैं। Lecturer ग्रुप बी के लिए vacancy है and foreman instructor in technical education department Haryana. तो ये notification टेंथ ऑफ दिसंबर को रिलीज़ हुई थी। ओपन हो गई इसकी जो, जो है स्टार्ट हो गई है फॉर्म फिल होना थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर से। Last date is six of January. इसके बाद है कैंडिडेट्स जो है अप्लाई करने के लिए notification अच्छे से गो थ्रू करें। ऑनलाइन अप्लाई करना है तो ये वेबसाइट है, वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा आपको। यहाँ पर देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें बताई हुई है। यहाँ पर है हमारे पास lecturer in agriculture engineering, architecture में, automobile engineering, chemical engineering, civil engineering, computer engineering. Starting में यहाँ पर इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स की वैकेंसीज हैं। इसके बाद है हमारे पास इंग्लिश, साइंस मतलब मैथ्स में स्पेशलिस्ट यहाँ पर इन्होंने बताया है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इलेक्ट्रॉनिक्स। इसके बाद है हमारे पास laboratory technology, pharmacy, plastic technology, textile processing, textile technology, foreman instructor, lecturer in business management, lecturer in finance, accounts and audit. तो यहाँ बिजनेस मैनेजमेंट में हमारे B B M B A वाले अप्लाई कर पाएंगे। फाइनेंस अकाउंट्स में अगर आप उसमें आपकी कमर्स है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे और I think so business वाले भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे। देख लेते हैं नीचे से स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर डिटेल्स भी बताई हुई है, असेंशियल क्वालिफिकेशन। तो यहाँ नोट नंबर यहाँ पर है हमारे पास ट्वेंटी फोर्थ, इसको हम लोग स्क्रॉल डाउन करके देख लेते हैं। ट्वेंटी फोर्थ सीरियल नंबर में चलते हैं ताकि हमें डिटेल्स क्लियर हो जाए। Lecturer in finance accounts and audit के लिए यहाँ पर है फर्स्ट क्लास डिमांड की हुई है, मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए कॉमर्स या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, नेट और पीएचडी होना चाहिए आपके पास। नेट ओब्लिक करके पीएचडी बताया हुआ है, मैंडेटरी नहीं है पीएचडी। और इसके बाद है हिंदी या संस्कृत आपके पास एक सब्जेक्ट होना चाहिए, मैट्रिक्स में, हायर एजुकेशन में आपके पास एक सब्जेक्ट होना चाहिए। I hope इतना इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गया है। आप जिस भी स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं यहाँ पर सभी इन्होंने बताई हुई एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चीज़ों की इसमें रिक्वायरमेंट है।
प्लस यहाँ इसको स्क्रॉल डाउन करके और चीज़ें देख लेते हैं कि यहाँ पर स्केल ऑफ पे आपको क्या प्रोवाइड हो रहा है। लेक्चरर की रहेगी आपके पास 53,100, इसके अलावा आपके पास अलाउंसेस भी रहेंगे। फोरमैन की स्केल ऑफ पे रहेगा 44,900, इसमें भी आपको अलाउंसेज एंड ऑल ये सब चीज़ें मिलेंगी। इसको स्क्रॉल डाउन करके और चीज़ें देख लेते हैं। एलिजिबिलिटी कंडीशंस में, नेशनैलिटी में यहाँ पर इन्होंने स्पेसिफाई किया हुआ है कि हमारे इंडियन नेशनैलिटीज़ वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट बताई हुई है 21 एंड मैक्सिमम इज़ 42। रिलैक्सेशन जो है एज वाइज यहाँ पर बताया हुआ है कि कैटेगरी वाइज यहाँ पर बताया हुआ है एस सी बी सी या फिर अगर आप एक्स सर्विसमैन है या फिर अनमैरिड है तो भी आप इसमें ले सकते हैं रिलैक्सेशन। बट यहाँ पर रिजर्वेशन और रिलैक्सेशन जो है यहाँ पर क्राइटेरिया मेंशन प्रॉपरली किया हुआ है, आप अच्छे से आप चेक कर सकते हैं। रिजर्वेशन गाइज यहाँ पर देख लेना ज़रूरी है कि benefit of reservation S C B C इन सबको मिलेगा रिजर्वेशन कैटेगरी, बट वो कहाँ के होने चाहिए, सिर्फ और सिर्फ Haryana स्टेट के ही होने चाहिए। अगर आप दूसरे स्टेट से कर, रहते हैं, अप्लाई करते हैं तो आपको अनरिजर्व में ही कैटेगराइज किया जाएगा, उसी में ही गाइज आपको फॉर्म फिल करना होगा। स्क्रॉल डाउन करके देख लेते हैं यहाँ पर इन्होंने फ़ी स्ट्रक्चर क्या बताया हुआ है, एप्लीकेशन ऑफ फ़ी यहाँ पर बताया है। थाउजेंड रुपीज़ रहेंगे मेल कैंडिडेट जनरल कैटेगरी के लिए, और इसके बाद है टू फिफ्टी रहेगी for all female candidate of general category including female dependent of E S M of Haryana only. Female candidate general या फिर रिजर्व्ड कोई भी कैटेगरी से हो तो यहाँ पर आपके लिए फ़ी रहेगी टू फिफ्टी और अदर स्टेट वालों के लिए भी। और यहाँ पर मेल एंड फीमेल अगर S C B C category से बिलोंग करते हैं या ई डब्ल्यू एस से रहेंगे तो भी आपको यहाँ पर टू फिफ्टी रुपीज़ ही आपको फ़ी के लिए देना पड़ेगा। तो यहाँ पर यहाँ पर I hope इतना इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गया है, डिटेल्स आपको क्लियर हो गई है। स्पेशल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिया हुआ है कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना होगा, कैसे नहीं। इसमें सिलेक्शन के लिए आपका एक टेस्ट रहेगा जो जिसकी डिटेल्स जो है एडमिट कार्ड जो है इनकी वेबसाइट से आपको पता चल जाएंगे। और at the time of getting admit card अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो इनका हेल्प डेस्क नंबर भी है, मेल आईडी भी इन्होंने प्रोवाइड की है, तो आप इनसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। डिटेल्स यहाँ पर बताया हुआ है कि आपका एग्जामिनेशन जो है रहेगा और विदाउट एडमिट कार्ड यहाँ पर एंट्री नहीं रहेगी। अदर डिटेल्स गाइज आपको इनकी वेबसाइट पर भी पता चल जाएगी कब इनका टेस्ट रहेगा, कब इनका शेड्यूलिंग रहेगा, सब चीज़ें गाइज इनकी वेबसाइट पर आपको डिटेल्स क्लियर हो जाएगी। सो I hope इतना इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर हो गया है। टाइम से आप अपना ये जो फॉर्म है फिल कर सकते हैं। फॉर्म फिल करने से पहले आप notification को अच्छे से गो थ्रू ज़रूर करना, अच्छे से पढ़ लेना, फिर उसके बाद ही आप लोग अपना ये फॉर्म जो है वो फिल करना। सो I hope इतना इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गया है और इन्फॉर्मेशन पसंद भी आई है। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को शेयर करते रहें। So guys thank you and have a nice day.